हालो फ्रेंट सुभगत अमारी योड़ीप चैनल पर प्येस टीनो जबरा आज की वड़े में बात करेंगा पाकिस्तान भूका नंगा मुल्ग G20 समिट का भाव आयोजन देख अपनी ही सरकार पर बढ़के पाकिस्तानी भारत की राजदानी दिल्ली में G20 समिट को लेकर पाकिस्तानी अपनी ही सरकार पर बढ़क गए भारत में समिट की भवेता देकर पाकिस्तानी नागरीकों ने कहा कि भूके नंगे देश के पास कोई नहीं आता है और पाकिस्तान ऐसा ही देश है वहीं एकन्य बुज़र्ग ने कहा कि अगर पाकिस्तान को अपनी स्थिती सुधानी है तो उसे पडोसी से रिष्टे बहतर करने होंगे G20 समिट की वज़े से इस समय देश की राजदानी दिल्ली में वैस्विक स्थर पर पावर सेंटर बना हुआ है अमेरिका के से लेकर जर्मनी तक दुनिया के तमाम बड़े देशों के परतिनिदी इस समय दिल्ली में डेरा जमाय हुए है जो हमारे पडोसी पाकिस्तान को पसंद नहीं आ रहा है पाकिस्तान ने बीते दिनों भारत में हुँ रहे जीटवंटी समिट को लेकर कहा था कि दिल्ली में हुँ रहे इस कारिकरम से उसे कोई मतलब नहीं है हाला कि वैस्विक स्थार पर अब भारत की तागत देखर पाकिस्तान लोग G20 समिट को लेकर अपनी सरकार को खुब कोस रहे हैं पाकिस्तानी यूटूब चैनल के एंकर ने जब वहाँ G20 को लेकर स्वार पोचे तो लोग अपनी सरकार पर भटक गए और जम कर खरी खोटी सुनाई आने वाले दिनों में इंडिया बहुत आगे जाएगा भारत में हो रही G20 समिट को लेकर पाकिस्तानी नागरिक ने का कि जिस तरह से इंडिया आगे जा रहा है आने वाले दिनों में वह बहुत आगे जाएगा और इसका प्रोड़क्शन रेट चीन से भी जादा हो जाएगा एक सक्सने का कि बांगलादेश एटिम तागत नहीं है लेकिन फिर भी उन्हें G20 से में बुलाए गया हमारे लेकितनी सरमंदगी की बात है कि एटिम तागत होने के बाद भी हमें किसी ने पूछा तक नहीं है आज की वीडियो मतने थेंक्स तो वोचिंग माई चैनल एंड सब्सक्राइब नाव